सही बात है आखिर गरीब आदमी जाये तो जाये कहां यह अशोक कुमार जो जनपधापुड में ठेले पर फल बेच कर अपना और अपने परिवार का पारन पोशन करते हैं रोज़ाना की तरह यह अपना ठेला लगा कर फल बेच रहे थे अशोक कारोप है कि तभी पुलिस सैरन बजाते हुए आती है और आसपास खड़े सबजी और फल बेचने वालों पर अंधादुन लाठिया बरसाने लगी हद तो तब हो गई जब पुलिस ने फलों से भरा ठेला पीछे के नाले में डाल दिया जिसके बाद ये गरीब खुद नाले में कूद कर अपने फन निकालने लगा आखिर लॉकडाउन के समय में और कोई चारा भी नहीं बचा था अगा नाम तुम्हारा क्या वाजी अठादु ये पट्धिया लगा तो मतूरी करता हूं वह तुम्हाली गारी यहिष ये जालों पेल रहे पंड़िशा नुपसान हो गाउं बेरहाल कुछ ठेले वालों ने अरोप लगा है कि पुलिस कर्मी आए दिन मारपीट करते रहते हैं जहां पुरा देश कुरोना जैसी महामारी की वज़े से परिशानियों से जूज रहा है तो वहीं गरीब मजदूर तबका भी अपने परिवार का पालन पोशन करने के लिए मजदूरी करता है लगिन मजदूरों के साथ ऐसे वहवार ने पोलिस की भूमी का पर सवाल खड़े कर दिये हैं वहीं सलसले में जब हमने पोलिस अधिकारियों से पूचा तो सुनिये उनका क्या कहना था कल सोसल मीडिया पे वीडियो वाइरल हुई जिसमें दुस परचार किया रहा था कि ठेला जो है वह फल वाले का थेला पूलसारों ने पलट गया का कि मैं वह हटाने के लिए पूलसारों का थेल वाले धर हागने भागने लगे हापुर से देवेंद्र कुमार शर्मा की रिपोर्ट यूपी तक अाल चुमार शर्मा शर्मार